स्कूल वैन का टायर फटने से हुआ बड़ा हादसा। एक बच्चे की हुई मौत तथा अन्य तीन घायल। श्री मुक्तसर साहिब के नज़दीकी गांव मल्ला की एक निजी स्कूल वैन अनियंत्रित होकर हादसे का शिकार हो गई। दुर्घटना में दो शिक्षक और चार बच्चों समेत वैन चालक घायल हो गया। घायलों की हालत गंभीर होने के कारण बठिंडा रेफर कर दिया गया। गंभीर चोट लगने से एक बच्चे की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार स्कूल वैन एक खेल कार्यक्रम में भाग लेने के बाद बच्चों को वापस स्कूल ले जा रही थी। टायर फटने के कारण ये स्कूल वैन अनियंत्रित होकर एक पेड़ से जा टकराई। हादसा मल्ला गांव के पास हुआ। दुर्घटना के समय वैन में करीब 30 बच्चे सवार थे। इस वैन की दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद आसपास के ग्रामीण तुरंत मौके पर पहुंचे और घायलों को इलाज के लिए भेजा गया।